हांजी, Interchange of Affirmative and Negative Sentences Affirmative Sentences नो Negative Sentences दे विच कितना चेंज किता जान्दा और Negative Sentences नो Affirmative Sentences दे विच कितना चेंज किता जान्दा यह करांगे आज दी वीडियो दे विच और उस तो पहला जान दिये कि Affirmative Sentence केड़े Sentence होंदे हैं and Negative Sentence केड़े Sentence होंदे हैं affirmative sentences means positive sentences ज़ जिन्ना नो पंजाबी दे वे चाफा सकरा तुमक वाग जा हां पक्की वाग या लन्या और negative means ना पक्की so हुन इस तरह दे sentences नो किद्धा इंटर्चेंज करेया जान्द है ओ दिखांगी अगर sentence आफिमेटी वाजाई then you just need to put no or never no जा नेवर लगाना किद्यागी before the word opposite in meaning हुन sentence दे विच जड़ा भी word given हुएगा for example she is beautiful beautiful is adjective so ओ word जाता adjective हो सकदा है जा वो सकदा है जिदा आपा विरुद्धी शाबद लमागी and ओ दे अगे की लगा दमागी no or never इस रोल दे अगर्डिंग जड़ा sentence हो negative हो जाएगा जिदा मैं example दे तौरते ले शी इस beautiful and ओदा negative की होएगा she is not beautiful दा opposite meaning ugly she is not ugly means sentence दे जड़ा meaning है ओ ही रहना चाहिदा है बट जड़ा sentence है उन्हों negative form दे वेच कितना change करते ना ओदे ले जस नो ते never लगा देना हेगा example दे तौरते मैं sentence लही या कुषक वान चुड़ा बी satisfied with one's lot हरेक नू अपनी lot देनाल अपनी किस्मत देनाल संतोस्ट होना जाहिदा है उन संतोस्टी जड़ी है जे इस sentence नो मैं लिखता मा one should not be satisfied with one's lot हर एक नो अपनी किसमते नल संटोस्ट नहीं होना जाहिए था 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 संटेंस दी संसी चेंज कर देती, मेनीग हो ही रखना है बट मेनीग हो ही रखने होए संटेंस नो नेगेटे फोर्म्ट चेंज करना है सो उन सैटिस्फाइड दासी की लमागे opposite word की होएगा संटोस्ट असंटोस्ट दिस्साटिस्फाइड अगेश सब्जेक और हल्पिंग वह गिवन है शुद भी जदो भी संटाइड शुद भी देनल पॉजिटेंस नेगेटिव दे विच किद्धा होएगा शुद नॉट बी वन शुद नॉट बी dissatisfied with one's not सो संटेंस जो है अफोर्मेटिव दो नेगेटिव देविचेंज होगे निक्स आर्लाइड इस फर्टाइल साठी तर्ती किया उपजा हुए सो संटेंस अफोर्मेटिव ए नेगेटिव किद्धा मणेगा वन जे कह रहत है our land is not fertile sentence the meaning change हो गया sentence जड़ा है negative तब आजूगा but meaning change हो गया अपर meaning होगी रखना है but sentence नो negative forms change कर देना है so साथी तर्ती अपजा हो है तो मतलब कि साथी तर्ती बंजर नहीं है अपर negative बना मागी ते अधर meaning के ही निकलेगा कि बंजर नहीं है so our land now is helping word then not fertile अप जाओ एंड बंजर देली की word अपा जड़ा है opposite यूज करांगे barren so our land is not barren he remained quiet वो शांत रहा means कुछ नहीं बूल लिया जब आपा negative बनाना होगा क्यों कुछ नहीं बूल लिया so he remained quiet first subject now उन sentence दे विच कोई helping word given नहीं है जिदा पिछे is मिल गया सी, should भी मिल गया सी so आपा tense देखांगे tense की yes remained second form so simple past simple past देवे चसी helping word केडियां यूज कर दे सीगे जो दो negative बनाना है sentence नो did not did not plus first form so he did not quiet शांत रहा नहीं बूल लिया talk remained means lamba sama so for long time lamba sama हो कुछ नहीं बूल लिया so sentence there is meaning हो ही रिया के ओ नहीं चांत रहा means ओ नहीं बूल लिया but sentence positive सी negative हो गया then है next sentence she is not alive जियो जियोंदी नहीं है जिन्दा नहीं है तो इदा मतलब लगे ही है क्यों हो मर गई है so she is negative सी अपना affirmative बना रहे है जड़ा not है उनों हटा दमागे कि में हटेगा meaning same रहेगा जड़ो इदा असी opposite word लेला मागे so she is dead मर गई है next है my friend succeeded in his mission मेरा दोस्त अपने mission दे विछ सफल हुया so सफल हुया मतलब के असफल नहीं हुया ज़ नेगेटिव कहना हुएगा so my friend again कोई helping verb नहीं मिली tense देखो succeeded so simple past again did not my friend did not succeed सफल सफल fail in his mission next close the door दिर्वजा बंदगार दियो so change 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 हाट सकताएभ हाह जैहीं helping verb given गीवन है तो helping verb धेनल नाट और नेवर लगा सकताएभ अगर नहीं गीवनोट धेन्ट धेन्स देखो सफ़ें देन नॉट अगें कुश्क संटेंस इद्धा दे आजान दे जिनन देवेच जाता बिगनिंग देवेच ओनली यूज होया हुंद है सिर्फ जा अलोन इकल लाई जदो तो हाटे कुले संटेंस देवेच ओनली जा अलोन आगया तत उसे संटेंस नूँ चेंज करना नेगटिव ओन देवेच चेंज करन दे लई ट्रांसफॉर्म करन दे लई नन बट देना आगया नन मीन्स कोई भी नहीं पर जितना संटेंस लनने या तपूर अलोन डिजर सिर्फ गरीब जड़े ने डिजर्व करते ने मदल दे लोन आगया देन रिप्लेस करना नन बट उन रिप्लेस हो गया देन साबजेक्ट दपूर डिजर्व हेल्प उन्दे को संटेंस जे अप मेनिंग देखिए नन कोई भी नहीं पर गरीब जड़े है डिजर्व करते हैं एही सेंसे क्या रही थी कि सिर्फ कौन करदा है गरीब सो अलोन नोसी रिप्लेस कर देना नन बट नन लागया सेंटेंस नेगेटिव हो गया ओनली अब ब्रेव मैन कुट बैटल विद हिम सिरफ एक बहादर जड़ा बंदा है लडाई कर सकता है उदेना सो अगीन ओनली रिप्लेस विद नन बट कोई नहीं पर कौन कर सकता है नन बट ब्रेव मैन कुट बाटल विद हिम सो एसी सेंट रूल अगर सेंटेंस देविच ओनली जा अलोन आ चांता है नन वनु चेंज करते है नन बट नन बट निक्स्ट इस अगर सेंटेंस दे बेच आ गया है बट फोर बट फोर देन उनहों से बट फोर आजन दे मतलब के अगर अज़ीहा न आ होंदार सेंटेंस दी सेंस भी होंदी है सो अपना रेप्लेस करना इफ देन सेंटेंस दे विछ जो भी सब्चेक्ट की बन है यो है ही है जो भी then had not for example but for your advice I would have been ruined मतलब की कहा रहा है कि सिरफ तो हड़ी सला दे करके मतलब तो हड़ी सला करके पर तो हड़ी सला ना दित्ती हुं दित्ता में की हो जान्दा ruined हो जान्दा, बरबाद हो जान्दा सो अपना replace करना है क्योंकि sentence affirmative है negative form चेंज करना है if, now subject to your means you if you then had not होन, होन इती है असी advice नहीं लादा मागे, noun form नहीं लादा मागे, subject helping verb then mean verb, structure ता जरूरत यहां डखना है, sentence structure ता then subject helping verb तो आदा अपना use कर देया mean verb, so if you had not mean verb की होईगी advised किनू नही advised किता हूंदा मैंनू, ठीक है, हमी then I would have been ruined so इस वेदेना sentence नहीं चेंज करना है अगर sentence दे विछ passive form आजान दी है then तुसे had not been use कर लाना so यह सी third rule but for नहीं चेंज करना if then subject had not so यह सी के interchange किता करी जानते है affirmative and negative sentences आज दी वीडियो दे वेच एन नहीं सूत thank you च्च्च्च्च्च्च्च MKR